अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करती हूँ तमाम व्यूअर्स खैरियत से होंगे। बराए मेहरबानी मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली तमाम मालूमाती वीडियो आप तक आसानी से पहुँच जाए। शुक्रिया। बराए मेहरबानी सलाम का जवाब दे दिया करें ताकि आपको दस नेकियाँ मिल जाएँ। आज हम जिस मौजू पे बात करने जा रहे हैं उसका मौजू है कि वक्त की पाबंदी। वक्त की पाबंदी बहुत ज़रूरी है। आपको अगर बहुत ही आप आपने वो सोचा हुआ है कि आप अपना एक नाम बनाएँगे और अपनी एक पहचान बनाएँगे तो उसके लिए आपको वक्त की कदर करनी इंतहाई ज़रूरी है। वक्त की जो कदर नहीं ना करते, वो हमेशा कुछ भी हासिल नहीं करते। वक्त की कदर करना बहुत ज़रूरी है। जो इंसान वक्त की कदर कर जाता है, वो इंसान सब हासिल कर लेता है। और इसीलिए आप भी सब वक्त की कदर किया करें, आज का काम कल पे नहीं छोड़ें, क्योंकि जो वक्त गुज़र जाए वो दोबारा नहीं आता। लिहाजा अपने काम को, आज के काम को आज पर ही निपटाया करें, आज ही पूरा करने की कोशिश किया करें। आज की बात कल पे ना डालें, क्योंकि आज तो गुज़र गया, जो कल आएगा फिर वो आप उसे न्यूली स्टार्ट करेंगे। वक्त की कदर और अहमियत करें। अगर ये आप वक्त को वक्त ज़ाया कर देंगे और इसकी कदर कीमत आपको नहीं होगी तो आने वाले वक्त में आपके लिए मुश्किलात का भी आपको सामना करना पड़ सकता है। क्योंकि मुश्किलात तो आप कदर भी करेंगे तो फिर भी वो ज़िंदगी का एक हिस्सा है, वो चलती हैं। लेकिन जो आप काम कर रहे हैं ना, उस हिसाब से आप वक्त की कदर के साथ कर रहे हैं। यकीन करें कि आपके जो काम है वो भी हो जाएँगे, लेकिन जो अगर आप वक्त की कदर नहीं करोगे, वक्त की कदर कीमत का आपको एहसास नहीं होगा, तो आप कहने हैं कि मेरा ये ख्वाब है, ये पूरा करूँगा, ये करूँगी, तो ऐसे नहीं होता। जितने भी तारीख़ में आज तक लोग गुज़रे हैं ना, इनके पीछे जो वजह है ना, वो मेहनत और वक्त की कदर और कीमत। उनको इस चीज़ का एहसास था और उनको पता था कि वक्त की कदर आज करेंगे तो कल को हमारा एक नाम होगा। अगर हम ये ज़ाया कर देंगे तो ये हाथ नहीं आएगा। इसीलिए अपने वक्त को ज़ाया नहीं करना चाहिए।
अपने आप को किसी और दूसरों पे बोझ नहीं बनने देना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए और वक़्त की कदर करनी चाहिए। वक़्त गुज़रा हुआ दोबारा हाथ नहीं आता। जिस इंसान को वक़्त की कदर कीमत का एहसास नहीं होता, यकीन करें वो बाद में पछता रहे होते हैं और कुछ भी नहीं कर पाते। और जिस इंसान को वक़्त की कदर कीमत का पता चल जाता है और वो अपनी मंज़िलों को हासिल करने के लिए अपने कामों में लग जाते हैं, टिके रहते हैं। उनके पीछे मैंने काफ़िले देखे हैं और उनके पीछे काफ़िला होता है, उनके पीछे लोग होते हैं और लोग भी कामयाब बंदे को फॉलो करते हैं। ये हकीकत है। आज तक आपने कहीं देखा कि नाकाम बंदे की जैसा कि कहते हैं मैं वैसा बनूँगा? कभी भी नहीं। हमेशा लोग कामयाब, हमेशा कामयाब बंदे की तरफ ही कहते हैं कि जैसा वो बना मैं वैसा बनूँगी या बनूँगा, ऐसा करूँगी या करूँगा। ऐसा होता है। जो बंदा जो बंदा नाकाम है उस तरफ कोई नहीं कहता मैं बनूँगा। कोशिश सबकी ये होती है कि जैसे उसने एक एक स्टेप बाय स्टेप कामयाबी हासिल की, मैं भी ऐसे करूँगी या करूँगा। क्योंकि कामयाबी के पीछे जो सबसे बड़ा राज होता है ना, वो आपकी मेहनत, लगन, आपका वक़्त, वक़्त की कद्र कीमत। जिस बंदे को इस चीज़ का एहसास होता है ना, वो फिर अपना, उसे दुनिया जानती है, उसे लोग सलाम करते हैं, उसको अपना तारुफ़ नहीं कराना पड़ता। वो गुज़र भी रहा होता है तो लोग पहचान जाते हैं ये कौन जा रहा है। लेकिन इस, ये सब हास, ये सब चीज़ें जो है ना, ये तब इंसान हासिल कर पाता है जब उसको वक़्त की कदर हो, वो अपने टाइम को और अपने वक़्त की कदर कीमत को जानता हो, अपनी मंजिल को हासिल करने के लिए लगा रहे, अपनी कोशिशों को जारी रखे, हटे ना, तंग ना आए, उकताए ना।